चलो फ्रेंड्स, मेरा नाम पुष्कर। आज मेरे पास है Samsung Galaxy Buds 2 Pro, Samsung का एक प्रीमियम TWS earphone जिसको हम अमेजॉन से ग्रेट इंडियन सेल में 6800 रुपीज़ में परचेज किए हैं। नॉर्मल डेज में इसका प्राइस 16,000 के अराउंड रहता है। मेरा प्लानिंग samsung का recently launch Galaxy Buds FE लेने का था, बट कार्ड ऑफर अप्लाई करके हमको Buds 2 Pro जो है ना Buds FE से कम प्राइस में मिला। एंड Buds FE जो है वो Buds 2 Pro का ही एक लाइटर वर्जन है, मतलब कि Buds 2 Pro हर एक मामले में Buds FE से सुपीरियर है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग Samsung Galaxy Buds 2 Pro का setup देखेंगे, किस तरीके से आप अपने एंड्रॉयड या samsung फ़ोन के साथ इसको setup कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। इसमें आपको ऐप सपोर्ट भी मिल जाता है, तो Galaxy Wearable App के थ्रू आप इसके काफ़ी सारे Features को यूज़ कर सकते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट Features हम आपके साथ शेयर करेंगे, एज वेल एज काफ़ी सारे सेटिंग्स को भी आप Galaxy Wearable App में कस्टमाइज कर सकते हैं, टच कंट्रोल्स को कस्टमाइज कर सकते हैं। तो जो भी important settings and customization related features होगा वो भी हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। एंड हम अपना Galaxy Buds 2 Pro का review भी आपके साथ शेयर करेंगे। एंड अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो आप वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। स्टार्ट अगर हम बॉक्स कंटेंट से करें, बॉक्स में type C to type C cable मिल जाता है Buds 2 Pro को चार्ज करने के लिए। लार्ज एंड स्मॉल साइज का ईयर टिप्स मिल जाता है। इसके अलावा मीडियम साइज वाला जो ईयर टिप्स है वो ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है। एंड Buds 2 Pro का एक separate ASMR unboxing video already मेरे चैनल पे है, अगर आप नहीं देखे हैं तो लिंक हम वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। बाकी बॉक्स पे यहाँ पे मेंशन किया गया है ultimate hi-fi sound with two way speaker, active noise cancellation, comfortable fit. Earbuds में आपको फाइव आवर्स तक का बैटरी लाइफ मिल जाएगा अगर आप Active noise cancellation को डिसेबल करके यूज करते हैं तो। एंड चार्जिंग केस के साथ आपको टोटल 18 आवर्स तक का बैटरी लाइफ मिल जाएगा। अब यहाँ पे अगर हम Galaxy Buds 2 Pro के ओवरऑल इन हैंड फील का बात करते हैं तो बहुत ही प्रीमियम TWS earphone ये फील होता है। पूरा ही केस जो है ना वो सॉफ्ट टच मटेरियल जैसा फील होता है, एकदम सॉफ्ट सा रबड़ जैसा ये फील होता है। ऊपर में samsung का ब्रांडिंग है। बैक साइड में आपको एक टाइप सी चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है एंड इसमें कोई भी डेडिकेटेड पेयरिंग के लिए बटन यहाँ पे देखने के लिए नहीं मिलता है। फ्रंट में आपको एक एलईडी इंडिकेटर मिलता है जो कि चार्जिंग केस के battery status and charging status को इंडिकेट करता है। नीचे में आपको वायरलेस चार्जिंग पैड मिल जाता है एंड ये Buds 2 Pro wireless charging support करता है। बाकी बॉक्स के जो ओपनिंग एंड क्लोजिंग का एक्सपीरियंस है वो भी बहुत प्रीमियम फील होता है। इनसाइड आपको यहाँ पे साउंड बाय AKG का ब्रांडिंग मिलता है एंड इस तरीके का आपको ये ईयरबड्स मिलता है जिसको हम पिछले एक दिन से यूज कर रहे हैं एंड हमको ये काफी लाइट वेट लगा, काफी कॉम्पैक्ट लगा। एंड ईयर ग्रिप कैसा है and long session of use में कितना कंफर्टेबल फील होता है उन सब के बारे में आगे बात करेंगे। एंड ईयरबड्स का चार्जिंग केस में जो मैग्नेटिक स्ट्रेंथ है ना वो हमको उतना स्ट्रॉन्ग फील नहीं हुआ। बहुत बार जब आप ईयरबड्स को चार्जिंग केस में रखते हैं ना तो खुद से ही अपने चार्जिंग प्लेस पे अलाइन नहीं होता है एंड बहुत लाइटली सेक करने पे भी जो है ना ईयरबड्स चार्जिंग केस से इजीली बाहर आ जाता है। नेक्स्ट Samsung Buds 2 Pro को हम अपने samsung के एंड्रॉइड फोन के साथ पेयर कर लेते हैं एंड फिर Galaxy Wearable App के थ्रू setup कर लेते हैं। जो प्रोसेस है वो सिमिलर ही रहने वाला है, आप samsung का एंड्रॉइड फोन यूज कर रहे हो या एक non Samsung Android phone use कर रहे हो। samsung के फोन के साथ पेयर एंड setup करते समय ये बेनिफिट मिलता है कि जो भी ऐप्स एंड प्लगइन्स है वो ऑटोमेटिकली इंस्टॉल हो जाता है। अगर आप एक non Samsung Android phone use कर रहे हैं तो वहां पे ऐप्स एंड प्लगइन आपको प्ले स्टोर से मैनुअली इंस्टॉल करना पड़ेगा। कौन सा ऐप है, कौन सा प्लगइन है वो आपको वीडियो में आगे पता चल जाएगा।
बाकी अगर आप एक आईफोन यूजर हैं तो Samsung Buds 2 Pro को आप अपने आईफोन के साथ पेयर कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं, बट वहां पे आपको ऐप स्टोर पे Galaxy Wearable App देखने के लिए नहीं मिलेगा, तो इसके टच कंट्रोल्स को या इसके Features को कस्टमाइज नहीं कर सकते हैं। इसमें जो एक्स्ट्रा फंक्शनैलिटी मिलता है Galaxy Wearable App के थ्रू उनको आप यूज नहीं कर सकते हैं। बट जो बेसिक फीचर है टच के थ्रू म्यूजिक को प्ले पॉज करना, कॉल रिसीव करना, कॉल को एंड करना, एएनसी को इनेबल डिसेबल करना, वो सब कुछ आप कर पाएंगे, बट आईफोन के साथ आपको ऐप सपोर्ट नहीं मिलेगा। अब इस Samsung Buds 2 Pro को हम अपने Samsung Android phone के साथ पेयर एंड Setup करके पिछले एक दिन से ज्यादा लंबे समय से यूज कर रहे हैं, बट फिलहाल हम इसको रीसेट कर दिए हैं, अपने फोन से अनपेयर कर दिए हैं ताकि प्रोसेस हम आपको स्क्रैच से दिखा पाए। एंड यहाँ पे जो मेरे पास एंड्रॉइड फोन है ये Samsung S20 FE 5G है। तो अगर हम Buds 2 Pro के बॉक्स को ओपन करते हैं तो आपको एक पॉपअप देखने के लिए मिल जाएगा इस तरीके का ब्लूटूथ Pairing रिक्वेस्ट का। सिंपली यहाँ पे आप पेयर के ऊपर टैप करेंगे एंड आपका Buds 2 Pro आपके Samsung के एंड्रॉइड फोन के साथ क्विकली कनेक्ट हो जाएगा। एंड उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे Samsung Buds 2 Pro का एक एनिमेशन आता है। और अगर आपके पास नॉन Samsung Android phone है तो आप मैनुअली जो है ना अपने फोन के ब्लूटूथ सेटिंग में आ जाइएगा एंड यहाँ पे आप टैप करके जो है ना Buds 2 Pro को कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑलरेडी कनेक्टेड है। एंड यहीं से अगर हम Buds 2 Pro के सेटिंग में जाते हैं तो यहाँ पे लेफ्ट एंड राइट earphone का जो बैटरी परसेंटेज है, केस का जो बैटरी परसेंटेज आप देख सकते हैं। Active noise cancellation को आप यहाँ से इनेबल कर सकते हैं, टच कंट्रोल को इनेबल डिसेबल कर सकते हैं। एंड इसमें Galaxy Wearable App का सपोर्ट है, तो यहाँ पे जस्ट आप ओपन Galaxy Wearable App के ऊपर टैप करेंगे एंड Galaxy Wearable App जो है वो आपको डाउनलोड एंड इंस्टॉल करना पड़ेगा अगर आप एक Samsung फ़ोन यूज़ कर रहे हैं तो भी, और अगर आप एक नॉन Samsung फ़ोन यूज़ कर रहे हैं तो भी इस Buds 2 Pro के एक्स्ट्रा Features को यूज़ करने के लिए, इसके टच कंट्रोल्स एंड बहुत सारे Features को कस्टमाइज करने के लिए। अब अगर आप Samsung फ़ोन यूज़ कर रहे हैं तो ब्लूटूथ सेटिंग में ही आपको ऑप्शन मिल जाएगा Galaxy Wearable App को डाउनलोड एंड इंस्टॉल करने का। अगर आप एक non Samsung Android phone use कर रहे हैं आप प्ले स्टोर में आ जाइएगा, यहाँ से आपको Galaxy Wearable App जो है ना इंस्टॉल कर लेना है अपने फोन में। नेक्स्ट इस ऐप को हम ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आप गैलेक्सी वॉच को Galaxy Wearable App के थ्रू यूज कर सकते हैं एंड गैलेक्सी बड्स को भी यूज कर सकते हैं। कंटिन्यू के ऊपर हम टैप करते हैं, आपको यहाँ पे नियर बाय डिवाइसेस का परमिशन अलाउ करना पड़ेगा। उसके बाद ऑटोमेटिकली यहाँ पे आप देख सकते हैं स्कैन किया एंड Buds 2 Pro यहाँ पे शो करने लगा। जस्ट हम Buds 2 Pro के ऊपर टैप करेंगे। उसके बाद Galaxy Buds 2 Pro Manager जो कि एक सॉफ्टवेयर है वो ऑटोमेटिकली इंस्टॉल हो जाएगा। एंड यहाँ पे ऑटोमेटिकली जो है ना दो चेकबॉक्स टिक किया हुआ है जो कि ऑप्शनल है, तो आपको इन दोनों को ही अनचेक कर देना है एंड कंटिन्यू के ऊपर टैप करना है। फिर यहाँ पे आपको Galaxy Buds 2 Pro Manager को कैलेंडर का एक्सेस देना है, तो इसको हम अलाउ कर देते हैं। फ़ोन कॉल लॉग का परमिशन अलाउ कर देते हैं, कॉन्टैक्ट का परमिशन, मैनेज फ़ोन कॉल का permission, music, audio, videos, photos का परमिशन अलाउ कर देते हैं, एसएमएस मैसेज का परमिशन अलाउ कर देते हैं। तो सारा परमिशन अलाउ करने के बाद you are all set लिखा हुआ आ गया एंड आप देख सकते हैं यहाँ पे Galaxy Buds 2 Pro अगेन यहाँ पे लेफ्ट एंड राइट का चार्जिंग परसेंटेज, चार्जिंग केस का चार्जिंग परसेंटेज यहाँ पे शो कर रहा है। इसके अलावा यहाँ पे टिप्स वाला एक पॉपअप है तो इसको हम क्लोज कर देते हैं। एंड टॉप पे यहाँ पे आपको test your earbud fit show कर रहा है, तो आप जो है ना यहाँ से भी Earbud फिट टेस्ट कर सकते हैं, या फिर आपको Earbud सेटिंग में भी देखने के लिए मिल जाएगा, तो वो हम आपको आगे दिखा देंगे। फिर आपको यहाँ पे नॉइज कंट्रोल का ऑप्शन मिलता है। अब जैसे ही Samsung Buds 2 Pro को हम अपने कान में लगाते हैं, आप देखेंगे कि ऑटोमेटिकली यहाँ पे Active noise cancellation जो है वो इनेबल हो जाता है। एंड यहाँ पे सिंपली आप टच एंड होल्ड करके active noise cancellation and ambient mode में स्विच कर सकते हैं। बट आप टच एंड होल्ड करके जो है ना Active noise cancellation को ऑफ नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे सिर्फ active noise cancellation and ambient mode में स्विच करने का ऑप्शन मिलता है। तो इसके लिए एक विजेट है Galaxy Buds 2 Pro Manager का, जो कि आप अपने किसी भी एंड्रॉइड फ़ोन में यूज़ कर सकते हैं। जस्ट आपको अपने एंड्रॉइड फ़ोन के होम स्क्रीन पर टैप करना है एंड विजेट सेक्शन में जाना है। यहाँ पे आपको Buds 2 Pro Manager section में जाना है एंड यहाँ पे आपको एक विजेट देखने के लिए मिल जाएगा। इस विजेट को आप अपने होम स्क्रीन पे प्लेस कर लीजिएगा। तो इस तरीके का ये विजेट है जिसमें आपको लेफ्ट एंड राइट earphone का चार्जिंग परसेंटेज देखने के लिए मिल जाएगा। एंड आप यहाँ से जो है ना एम्बियंट साउंड या नॉइज़ कैंसिलेशन को ऑफ कर सकते हैं या फिर नॉइज़ कैंसिलेशन को टैप करके इनेबल कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको तीनों ही मोड्स का ऑप्शन मिल जाएगा। साथ ही जो टच कंट्रोल्स है उसको आप यहाँ से इनेबल या डिसेबल कर सकते हैं। इसके अलावा 360 डिग्री ऑडियो को आप इनेबल कर सकते हैं एंड 360 डिग्री ऑडियो में आपको हेड ट्रैकिंग का भी ऑप्शन मिलता है, उसको भी आप यहाँ से इनेबल कर सकते हैं एंड कंप्लीट 360 डिग्री ऑडियो को डिसेबल कर सकते हैं। अब नेक्स्ट यहाँ पे आपको वॉइस डिटेक्ट का फीचर मिलता है। इसके ऊपर अगर आप टैप करेंगे तो इसका एक क्विक इंट्रोडक्शन आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। अगर आप वॉइस डिटेक्ट फीचर को इनेबल करते हैं और आप कुछ भी बोलना शुरू करते हैं तो ऑटोमेटिकली आपका earphone आपके वॉइस को डिटेक्ट करता है और आप अगर कोई मीडिया प्ले कर रहे हैं तो उसके वॉल्यूम को कम कर देता है। As well as active noise cancellation अगर आप इनेबल किए हुए हैं तो ऑटोमेटिकली एम्बियंट मोड जो है वो इनेबल हो जाता है। इसके अलावा यहाँ पे आपको 5 सेकंड, 10 सेकंड एंड 15 सेकंड का ऑप्शन मिलता है। तो अगर आप 5 सेकंड तक कुछ नहीं बोलते हैं तो जो मीडिया वॉल्यूम कम हुआ था वो फिर नॉर्मल वॉल्यूम पे आ जाएगा एंड Active noise cancellation अगर आप इनेबल किए हुए थे पहले से तो वो ऑटोमेटिकली फिर से इनेबल हो जाएगा। तो अभी आप देख सकते हैं कि Active noise cancellation इनेबल है। जैसे ही हम बोलना शुरू किए यहाँ पे एम्बिएंट साउंड मोड इनेबल हो गया। और अब अगर हम 5 सेकंड तक चुप रहते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं automatically active noise cancellation mode enable हो गया था। वापस से हम बोलना शुरू किए एंड ये एम्बिएंट साउंड मोड में आ गया। तो इस तरीके से जो है ना आप वॉइस डिटेक्ट फीचर को इनेबल करके जो कॉन्वर्सेशन होता है ना, मतलब अगर आप अपने आसपास किसी से बात कर रहे हैं तो earphone लगा के भी अगर आप बात करेंगे तो अनइंटेंशनली जो हम लोग earphone लगाने के बाद बहुत ज़्यादा लाउड बोलते हैं ना, वो प्रॉब्लम आपको नहीं आएगा। बाकी जो 5 सेकेंड का टाइम था उसको आप 10 सेकेंड या 15 सेकेंड पे कस्टमाइज़ कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट यहाँ पे आपको 360 डिग्री ऑडियो का ऑप्शन मिलता है। इसके ऊपर अगर हम टैप करते हैं तो यहाँ से आप 360 डिग्री ऑडियो को इनेबल कर सकते हैं। इससे आपको एक सराउंड साउंड वाला इफेक्ट देखने के लिए मिल जाएगा। साथ ही आपको हेड ट्रैकिंग का भी फीचर मिलता है। तो अगर आप हेड ट्रैकिंग को इनेबल करते हैं, कोई मीडिया अगर आप प्ले कर रहे हैं और अगर आप अपने हेड को लेफ्ट साइड इस तरीके से रोटेट करते हैं तो आपको ऐसा फील होगा कि राइट साइड वाले earphone का जो वॉल्यूम है वो इंक्रीज हो गया है। और अगर आप अपने हेड को राइट साइड मोड़ते हैं तो फिर आपको फील होगा कि लेफ्ट साइड वाले earphone में जो वॉल्यूम है वो इंक्रीज हो गया। तो इस तरीके से हेड ट्रैकिंग वर्क करता है। एंड ये जो भी Features है ना 360 डिग्री ऑडियो का या हेड ट्रैकिंग का, ये सारा ही Features इफेक्टिव है एंड प्रॉपर तरीके से वर्क भी करता है। नेक्स्ट यहाँ पे आपको टच कंट्रोल का ऑप्शन मिलता है, जहाँ पे आपके पास लेफ्ट एंड राइट earphone के लिए tap, double tap and triple tap का ऑप्शन है, जिसको आप कस्टमाइज नहीं कर सकते हैं। सिंगल टैप करके आप प्ले पॉज कर पाएंगे and double tap and triple tap का ऑप्शन बाय डिफॉल्ट डिसेबल रहता है, तो next track and previous track पे जाने के लिए आप double tap and triple tap वाला जो फंक्शन है वो यूज़ कर सकते हैं। टच एंड होल्ड का जो फंक्शन है उसको आप कस्टमाइज कर सकते हैं, जैसे कि लेफ्ट पे टच एंड होल्ड करके अगर आप चाहें तो वॉइस कमांड इनेबल कर सकते हैं। अभी हम यहाँ पे लेफ्ट पे जो है ना वॉइस कमांड को असाइन किए हैं और लेफ्ट earphone पे अगर हम टच एंड होल्ड करके रखते हैं इस तरीके से, तो आप देखेंगे कि यहाँ पे मेरा वॉइस असिस्टेंट जो है वो वेक कर गया है। बट अगर हम लेफ्ट earphone पे वॉल्यूम डाउन वाला फंक्शन असाइन करते हैं तो ऑटोमेटिकली राइट earphone पे वॉल्यूम अप वाला फंक्शन असाइन हो जाएगा। तो आप वॉल्यूम कंट्रोल वाला फीचर भी यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा वॉल्यूम कंट्रोल के लिए आपके पास एक और टच का ऑप्शन है जो हम आपको वीडियो में आगे दिखाएंगे। बट यहाँ पे टच एंड होल्ड पे हम स्विच नॉइज कंट्रोल वाला जो ऑप्शन है वही असाइन रहने देते हैं। एंड टच कंट्रोल में आप देख सकते हैं कि डबल टैप करके आप कॉल आंसर कर सकते हैं, कॉल को एंड कर सकते हैं, एंड टच एंड होल्ड करके आप कॉल रिजेक्ट कर सकते हैं। तो अभी जैसे यहाँ पे म्यूजिक प्ले हो रहा है, सिंगल टैप करते हैं म्यूजिक पॉज हो गया, सिंगल टैप करते हैं म्यूजिक जो है वो रिज्यूम हो गया। डबल टैप करने पे हम इस तरीके से नेक्स्ट ट्रैक पे स्विच कर सकते हैं एंड अगर हम ट्रिपल टैप करते हैं तो हम प्रीवियस ट्रैक पे इस तरीके से स्विच कर सकते हैं। एंड नेक्स्ट कोई इनकमिंग कॉल आता है तो इस तरीके से डबल टैप करके आप कॉल को आंसर कर सकते हैं एंड डबल टैप करके ही कॉल को एंड कर सकते हैं। एंड अगर आपको कॉल को रिजेक्ट करना है या डिक्लाइन करना है तो इस तरीके से टच एंड होल्ड करके जो है ना आप कॉल डिक्लाइन कर सकते हैं। अब नेक्स्ट यहाँ पे Earbud सेटिंग में काफ़ी सारा ऑप्शंस मिलता है। सबसे पहले यहाँ पे इक्वलाइजर का ऑप्शन है एंड यहाँ पे काफ़ी सारा प्रीसेट्स आपको मिल जाता है जिसमें क्लियर मोड जो है हम सबसे ज़्यादा यूज़ किए। अगर आप बेस लवर नहीं है, वोकल्स आपको क्लियर चाहिए, आप क्लियर मोड को यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको बेस बूस्टेड साउंड चाहिए तो फिर यहाँ पे आपको एक बेस बूस्ट मोड मिलता है, वो आप यूज़ कर सकते हैं। एंड अगर आपको एकदम बैलेंस साउंड चाहिए तो फिर आप नॉर्मल मोड को यूज़ कर सकते हैं। एंड साउंड क्वालिटी को review करने का ज़रूरत नहीं है, बिकॉज आज तक जितना भी earphone हम यूज़ किए हैं उन सब में sound quality wise best earphone लगा हमको samsung का buds 2 pro। एंड ये जितना भी इक्वलाइजर का प्रीसेट्स दिया गया है ना, ये सब इफेक्टिव है। मतलब कि अगर आपको बेस बूस्टेड साउंड अच्छा लगता है तो आप बेस बूस्ट मोड में जाएंगे तो आपको एक्चुअल में बेस बूस्टेड साउंड ही मिलेगा। इसी तरीके से आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग अलग अलग इक्वलाइजर जो है वो ट्राई कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे आपको मिल जाता है Earbud फिट टेस्ट। तो अभी इस Earbud फिट टेस्ट को टेस्ट करने के लिए जो है ना हम एक earphone में जो ईयर टिप है उसको चेंज कर देते हैं। जैसे कि हमको एम साइज का जो ईयर टिप है ना वो बेस्ट फिट रहता है, तो यहाँ पे हम एक earphone जो लेफ्ट साइड वाला है उसमें स्मॉल साइज वाला ईयर टिप कनेक्ट कर दिए हैं एंड जो राइट साइड वाला है उसमें मीडियम साइज वाला ही ईयर टिप लगा हुआ है। तो अब दोनों ईयरफोन्स को जो है ना हम अपने कान में लगा लेते हैं। अब हम यहाँ पे Earbud फिट टेस्ट जो है वो स्टार्ट कर देते हैं and while earbud fit test एक म्यूजिक आपके ईयरफोन्स में प्ले होता है।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लेफ्ट साइड में पुअर फिट शो कर रहा है एंड राइट साइड में गुड फिट शो कर रहा है। तो मतलब ये Earbud फिट टेस्ट जो है वो एक्चुअली में वर्क करता है। अब वापस से जो है ना लेफ्ट साइड वाला ईयर टिप हम चेंज कर देते हैं एंड जो मीडियम साइज वाला ईयर टिप था ना उसी को हम यहाँ पे लगा देते हैं एंड फिर से हम इस Earbud फिट टेस्ट को ट्राई करते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं कि दोनों में यहाँ पे गुड फिट शो कर रहा है। तो इस तरीके से आप इस Earbud फिट टेस्ट के थ्रू जो है ना राइट साइज का ईयर टिप अपने कान के लिए यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे रीड नोटिफिकेशन अलाउड का ऑप्शन मिलता है एंड यहाँ से आप read aloud while using phone के ऑप्शन को इनेबल करके किसी भी ऐप के नोटिफिकेशन को जो है ना आप अपने earphone में वॉइस फॉर्म में सुन सकते हैं। किस ऐप का नोटिफिकेशन वॉइस फॉर्म में आपके earphone पे सुनाई देगा वो ऑप्शन आप यहाँ से इनेबल डिसेबल कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे फिलहाल हम सारे को ही डिसेबल कर देते हैं एंड उसके बाद कुछ ऐप जैसे कि जीमेल का नोटिफिकेशन आएगा तो वो नोटिफिकेशन जो है ना वो हमको वॉइस फॉर्म में अपने earphone पे सुनाई देगा, ये हम यहाँ से इनेबल कर दिए। नेक्स्ट यहाँ पे आपको use ambient sound during call का ऑप्शन मिलता है। जब भी हम लोग earphone यूज करते हैं अनइंटेंशनली हम लोग काफी लाउड वॉइस में बात करते हैं, तो इस ऑप्शन को इनेबल करने से आप अपने भी वॉइस को क्लियरली सुन पाएंगे ड्यूरिंग कॉल और आप जो अनइंटेंशनली काफी लाउड बोलते हैं ना वो प्रॉब्लम नहीं आएगा एंड लॉन्ग कॉल वाला सेशन जो है वो कंफर्टेबल हो जाएगा। Next in ear detection for call है, तो अगर आप अपने earphone को यूज कर रहे होंगे तो जो कॉल है वो आपके earphone के थ्रू होगा, अदरवाइज आपके फोन के स्पीकर के थ्रू होगा। नेक्स्ट Samsung इकोसिस्टम का सीमलेस Earbud कनेक्शन का फीचर मिलता है। अगर आप इस ऑप्शन को इनेबल करते हैं तो आपके आसपास जो भी Samsung का डिवाइस होगा जो सेम Samsung अकाउंट पे रन कर रहा होगा, जैसे ही आप उस डिवाइस को यूज करना स्टार्ट करेंगे ऑटोमेटिकली आपका जो earphone है वो उस डिवाइस से कनेक्ट हो जाएगा। एंड फिर वापस से जब आप अपने फ़ोन को यूज़ करना स्टार्ट करते हैं या फ़ोन पे कोई भी इनकमिंग कॉल आता है तो वापस से आपका earphone जो है वो आपके फ़ोन पे शिफ्ट कर जाएगा। नेक्स्ट आपको नेक स्ट्रेच रिमाइंडर मिल जाता है, तो अगर आप अपने earphone को बहुत लॉन्ग ड्यूरेशन तक यूज़ करते हैं तो नेक के स्ट्रेचिंग के लिए यहाँ पे एक रिमाइंडर है जिसको आप यहाँ से इनेबल कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे लैब में कुछ इंटरेस्टिंग फीचर मिलता है, जैसे कि डबल टैप Earbud एज। अगर हम इसके ऊपर टैप करते हैं इसको हम यहाँ से इनेबल कर सकते हैं एंड लेफ्ट Earbud के एज पे डबल टैप करके हम वॉल्यूम डाउन कर सकते हैं एंड राइट Earbud के एज पे डबल टैप करके हम वॉल्यूम अप कर सकते हैं। अब यहाँ पे ये जो डबल टैप वाला फीचर है ना, ये सेंटर पे डबल टैप करने से वर्क नहीं करेगा, एज पे डबल टैप करने से वर्क करेगा। तो यहाँ पे जैसे लेफ्ट earphone पे अगर हम इस तरीके से एज पे डबल टैप करते हैं तो आप देखेंगे कि मेरे फोन पे जो है ना वॉल्यूम डिक्रीज हो रहा है और ये हम क्लियरली यहाँ पे देख पा रहे हैं। उसी तरीके से अगर हम राइट earphone के एज पे भी डबल टैप करते हैं तो फ़ोन का जो वॉल्यूम है वो इंक्रीज हो रहा है। तो इस तरीके से आप डबल टैप करके वॉल्यूम इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे गेमिंग मोड देखने के लिए मिल जाता है, जो कि एक्चुअल में एक लो लेटेंसी मोड है। अब कितना मिली सेकंड का लो लेटेंसी है वो तो यहाँ पे नहीं मेंशन किया गया है, बट गेमिंग मोड इनेबल करके हम एक लेटेंसी टेस्ट आपके साथ वीडियो में आगे शेयर कर देंगे।
फिर आपको यहाँ पे शार्पन कॉल साउंड का ऑप्शन मिल जाता है, तो ड्यूरिंग कॉल अगर आपको क्लैरिटी को इम्प्रूव करना है तो आप यहाँ पे शार्पन कॉल साउंड का जो ऑप्शन है इसको इनेबल कर सकते हैं। फिर आपको हियरिंग इन्हांसमेंट का ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर टैप करके आप यहाँ से आप एक्स्ट्रा हाई एम्बिएंट वॉल्यूम जो है वो इनेबल कर सकते हैं। इससे ड्यूरिंग कॉल जो बैकग्राउंड साउंड है वो भी क्लियरली सुना जा सकेगा। नेक्स्ट अगर आपको अपने Samsung buds 2 Pro को रीसेट करना है तो यहाँ पे आपको रीसेट का ऑप्शन मिल जाता है। फिर यहाँ पे एक्सेसिबिलिटी सेटिंग है, left and right sound balance का ऑप्शन मिल जाता है, जहाँ से आप लेफ्ट earphone में या राइट earphone में जो साउंड बैलेंस है उनको कस्टमाइज कर सकते हैं। फिर आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलता है noise control with one earbuds. Generally जब भी आप एक earphone यूज़ कर रहे होते हैं ना, उस समय ऑटोमेटिकली जो Active noise cancellation है वो ऑफ हो जाता है। तो अगर आप इस ऑप्शन को इनेबल कर देते हैं तो एक earphone के साथ भी जो आपका Active noise cancellation है वो वर्क करेगा। नेक्स्ट यहाँ पे एम्पलीफाई एम्बिएंट साउंड का ऑप्शन मिलता है, जिसका यूज करके आपके आसपास जो भी आवाज है उसको आप एम्पलीफाई कर सकते हैं। एंड लास्ट अगर Samsung Galaxy Buds 2 Pro के लिए कोई सॉफ्टवेयर अपडेट आता है तो वो आप यहाँ पे Earbud सॉफ्टवेयर अपडेट में चेक कर सकते हैं। जब से हम इसको यूज कर रहे हैं पिछले एक दिन से हमको एक सॉफ्टवेयर अपडेट रिसीव हुआ है, उसको हम इंस्टॉल कर लिए थे। सो Galaxy Buds 2 Pro का complete pairing and setup process हम आपके साथ शेयर किए। Galaxy Wearable App के लैब सेटिंग में जो गेमिंग मोड था वो इनेबल करके जो लेटेंसी टेस्ट था वो हम आपके साथ शेयर किए। एंड लेटेंसी बहुत ही नेग्लिजिबल है। कैजुअल गेमिंग में आपको Samsung Buds 2 Pro के साथ कोई इशू नहीं आएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं इसके साउंड क्वालिटी का, तो साउंड क्वालिटी हमको बिल्कुल ऑसम लगा। और आपको जैसा भी साउंड सिग्नेचर पसंद आता है ना, आप उसके हिसाब से आपको प्रीसेट इक्वलाइजर मिल जाता है Galaxy Wearable App में, तो वो आप वहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा जो भी इसमें Features मिलता है, चाहे वो 360 डिग्री Audio का हो, हेड ट्रैकिंग का हो, वॉइस डिटेक्ट हो या ANC हो, या फिर जो इसका साउंड क्वालिटी का जो प्रीसेट इक्वलाइजर हो, वो सभी इफेक्टिव तरीके से वर्क करता है। जो Active noise cancellation है वो भी काफी इंप्रेसिव लगा हमको इसका। रोड साइड में जब हम वॉकिंग एंड रनिंग के दौरान इस बड्स 2 Pro को Active noise cancellation इनेबल करके यूज कर रहे थे तो काफी हद तक ये ट्रैफिक नॉइज को भी कैंसिल आउट कर दे रहा था। नेक्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट अगर हम इसके ईयर ग्रिप का बात करें तो जब फर्स्ट डे हम इसको यूज करना स्टार्ट किए तो फर्स्ट टाइम जब कान में लगाए ना तो हमको इसका ईयर ग्रिप बिल्कुल भी अच्छा फील नहीं हो रहा था, मतलब कि स्ट्रॉन्ग ईयर ग्रिप फील नहीं हो रहा था। बट इसको लगाने के बाद हम वॉकिंग किए, रनिंग किए, स्किपिंग किए एंड बहुत सारा हैवी मूवमेंट वाला एक्टिविटी किए, बावजूद इसके ये मेरे कान से नहीं निकला। तो इसका जो ईयर ग्रिप है वो अच्छा है, बट इसका जो डिज़ाइन है ना उसके कारण आपको ऐसा फील होगा कि इसका ईयर ग्रिप उतना टाइट नहीं है, बट एक्चुअल में इसका ईयर ग्रिप अच्छा है, ये ईजिली आपके कान से निकलता नहीं है। एंड हमको ये काफ़ी कंफर्टेबल भी फील हुआ because इसमें जो है ना एक एयर वेंट वाला मैकेनिज्म है, तो बहुत देर तक यूज़ करने पे भी जो है ना आपको एक प्रेशर जैसा जो फील होने लगता है बहुत सारे ईयरफोन्स में, वो आपको इसमें फील नहीं होगा। एंड ये जो ईयरबड्स है ना ये काफ़ी लाइट वेट है, तो बिल्कुल भी आपको अनकंफर्टेबल जैसा फील नहीं होगा या हैवी जैसा फील नहीं होगा आपके कान में। एंड लास्ट और सबसे इंपॉर्टेंट अगर हम इसके बैटरी लाइफ का बात करते हैं ना, तो बॉक्स पे 5 टू 18 आवर्स का बैटरी लाइफ मेंशन्ड है, मतलब कि आपको ईयरफोन्स में विदाउट एएनसी 5 आवर्स का बैटरी लाइफ मेंशन्ड है। अगर आप 70-80% से ऊपर वॉल्यूम पे रेगुलरली इसको यूज़ करते हैं ना, तो आपको अराउंड 4 टू 5 आवर्स का बैटरी लाइफ मिल जाएगा earphone में। एंड चार्जिंग केस के साथ जो है ना आपको 16 टू 17 आवर प्लस का बैटरी लाइफ मिल जाता है। अगर आप कंटिन्यू Active noise cancellation को इनेबल करके यूज़ करते हैं एंड बहुत ज़्यादा कॉल्स के लिए अपने ईयरफोन्स को यूज़ करते हैं तो फिर आपको 10 टू 12 आवर्स का टोटल बैटरी लाइफ देखने के लिए मिलेगा। तो बैटरी लाइफ जो है इसका हमको उतना इंप्रेसिव नहीं लगा, बट आपको वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है। तो अगर आपके पास कोई ऐसा फोन है जिसमें रिवर्स वायरलेस चार्जिंग का फीचर है तो आप उसके थ्रू भी इसको चार्ज कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, यही था Samsung Galaxy Buds 2 Pro का complete setup, features and review. बाकी आपको इस Buds 2 Pro के रिगार्डिंग कोई भी डाउट हो, क्वेरी हो, आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। नॉर्मल डेज के अकॉर्डिंग जिस प्राइस पे ये Amazon ग्रेट इंडियन सेल में मिला वो डेफिनेटली इसको एक वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट बनाता है। अगर आप samsung इकोसिस्टम का डिवाइसेस यूज़ कर रहे हैं, लाइक samsung का टीवी है, samsung का फ़ोन है, samsung का टैबलेट है, samsung का लैपटॉप है, samsung का वॉच है, तो उस कंडीशन में अगर आप इस earphone को परचेज करते हैं तो आपका इकोसिस्टम कंप्लीट होगा और आपको एक बेटर एक्सपीरियंस मिलेगा। बाकी अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, इससे आपको अच्छे अच्छे वीडियो का एक्सपीरियंस मिलेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, जय हिंद।